बंतरी के बेटे उसमें शामील है, अब फूर्पाइच मोरी है और सुप्रीम कोर्ट भी आस्ट नुवाई कर रहा है। क्या डिमांड करते हैं आप लोग के बहुत हाई प्रोफाइल मामला के जिराज बंतरी के बेटे से जोड़ा हुआ मामला है। देखिए, पिछले साल भर से देश भर का किरसान अंदोलन कर रहा है कि जो तीन काले कानून किसी भी किसानी संगठन से बात किये बिना किसान देश के किसानों के ऊपर खोपे गए हैं। जिससे किसान के मन में डर है कि उसकी जमीन, उसका अनाज, उसके बच्चों का वविश सब कुझी पत्यों के हाथ में आ जाएगा। और लगातार सरकार से मांग है कि यह आप कानून वापिस लीजिये और हमारे साथ सलह मशवरा करके आप ऐसा कानून लाइए जिससे हमारा भला होता है लेकिन अफसोस इस बात की कि साल भर से सरकार ने किसानों की एक भी नहीं सुनी। और अब तो ये हलाक होगे कि साल भर से उनकी आवाज को चल रहे हैं, अब शरे आम किसानों को ही कुचलने में आ गए हैं, चाहे हम देखें कि कैसे लाटियों के साथ हर्याने में क्या विवार हो रहा है, दिल्ली के बॉडर में क्या विवार हो रहा है, कुछ दिन पहले राज पीछे से आके गाड़ी ने किसान को कुचल डाला ये बेकसूर किसान जो अपना एक शांत मही अंदोलन अब किसान अपनी अवाज भी ना उठाए जिए उनकी कोई पीडा है और अफसोस की बाद कि जब विडियो है आई विटनसेज है सब कुछ पब्लिक डॉमेन में है अदालब सू मोटो नोटिस ले रही है लेकिन पाँच दिन गुजरने के बाद जिस मंतरी का और उसके बेटे का नाम आ रहा है ना मंतरी को बर्खस किया गया है और ना ही बेटे को आज कर पुछताच के लिए बलाएगा उसको रेस्ट क्यों नहीं किया गया है आपकी दिमांड है मंतरी को बर्खस किया है बिल्कुल हमारी मांग है देखें जो जो गो मिनिस्टर अमन शान्ती को भंक करके लॉन ओर्डर को भंक करने का संदेशा की मुझे पहचान लो मरे बारे जानते हो आपकी मैं कैसे सबक सीख जाओ सुधर जाओ जो उकसारा है लोगों को जो भाईों भाईों को लडाने की बात कर रहा है इससे और घटिया राजनीती क्या हो सकती और आप उसको अपने मंतरे मंडल में बनाते रखें तो बहुत ही घटिया बाते उसके बेटे को आज तक आप उच्छाश ना करिए जिसके बारे में जो स्टेज में उनके साथ है वो गाडियों से अब तो बहुत तरह की वीडियो सामने आ गई है तो बहुत अफसोस की बात है कि इस बेकसूरों की जान जाने में जो सारी दुनिया देख भी सारा देश देख रहा है लेकिन सरकार क्योंके सरकार के बच्चों के लिए अलग कानून है और गरीब किसान के लिए अलग कानून है इसलिए पांच दिन से कोई गिरफ़तार नहीं है हमारी डिमांड ये है कि जो मोनु मिश्रा है वो इमीजेटली वो अरेस्ट हुए पंती हुई कारवाई उनके खलाब की जाए और जो मंत्री हैं उनको एक डम डिस्मिस किया जाए और ये जो नहत्य बिचारे गरीब जो बेकसूर गरीब के सान नौजवान बच्चे चले गए हैं कई सारज जो नुकसान हुआ है आठ जानों का उनका पूरा मुआफ़ा दिया जाए उनको सरकारी नौकरी भी दी जाए और हर तरह से सबसे पहले वो चाहते हैं इलसाफ इलसाफ देना चाहिए ताकि ये हरकते बार बार ना हो क्योंकि कहीं पे हर्याने के मुक्मंत्री सारे हैं लोगों को कि लाखी उठा लो यहां यूनियन मिनिस्टर एम लोगों को सबक सखा दो तो यह देश को कहा लेकर जारे कितना बातेंगे आप देश को कही ना करिए बीजीपी पार्टी ने कहें है झाल झाल